Hello and welcome back to my channel Spice Up Your English. Guys आज के सेंटेंसेस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये सारे सेंटेंसेस गाइज आप अपने डेली लाइफ में यूज़ करते ही करते हैं। तो अगर आप इन सारे सेंटेंस को सीखना चाहते हैं और अच्छे से इंग्लिश बोलना चाहते हैं तो गाइज इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना ताकि आप अपने इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकें। चलिए गाइज शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला सेंटेंस है, ये दोनों शादी के मंडप में बैठे हुए हैं। तो ये बोली कि मैं शादी नहीं करना चाहती। I don't want to get married. I don't want to get married, मैं शादी नहीं करना चाहती। तब ये बोल रहा है कि यह मजाक करने का समय नहीं है। This is no time for jokes. This is no time for jokes, यह मजाक करने का समय नहीं है। ऐसे कैसे उसने तुम्हें चाटा मार दिया? How come she slapped you. How come she slapped you, ऐसे कैसे उसने तुम्हें चाटा मार दिया? How come she slapped you. तुम वापस क्यों नहीं आ जाते? Why don't you just come back. Why don't you just come back, तुम वापस क्यों नहीं आ जाते? तुम्हें पता भी है मैं कौन हूँ? Do you even know who I am. Do you even know who I am, तुम्हें पता भी है मैं कौन हूँ? मुझे मेरी सारी चीज़ें वापस दो। Give me back all my belongings. Give me back all my belongings. All my belongings का मतलब मेरी सा, सारी चीज़ें, जो मेरी सामान है, फ़ोन, मोबाइल, बैग, जो सब मेरा चीज़ है, ये इसका ले लिया था। तो वही ये बोल रहा है कि मुझे मेरी सारी चीज़ें वापस दो। Give me back all my belongings. हम लोग कुछ ज़रूरी बात कर रहे हैं। We are in the middle of an important discussion. We are in the middle of an important discussion. हम लोग कुछ ज़रूरी बातें कर रहे हैं, यानी कि हम लोग जो डिस्कस कर रहे हैं उसी बीच में है, अभी उस बात के बीच में है। We are in the middle of an important discussion, हम लोग कुछ ज़रूरी बातें कर रहे हैं। तुम्हें खोने से डरती हूँ। I am afraid of losing you. I am afraid of losing you, मैं तुम्हें खोने से डरती हूँ। तुम मुझे नहीं छोड़ोगे, है ना? You will not leave me, will you. You will not leave me, will you. तुम मुझे नहीं छोड़ोगे ना? You will not leave me, will you. ये सरप्राइज देने के लिए तुम मुझे यहाँ लेकर आए। Did you bring me here for this surprise. Did you bring me here for this surprise. ये सरप्राइज देने के लिए तुम मुझे यहाँ लेकर आई। मजाक की भी हद होती है। There is a limit to jokes. There is a limit to jokes. मजाक की भी हद होती है। तुम सोच भी नहीं सकते कि मैं किस हालत में हूँ। You can't even imagine what condition I am in.
You can't even imagine what condition I am in. तुम सोच भी नहीं सकते कि मैं किस हालत में हूँ। You can't even imagine what condition I am in. वह कहीं आसपास है, मैं उसे महसूस कर सकता हूँ। She is somewhere around, I can feel her. She is somewhere around यानी कि वह आसपास है कहीं पर। I can feel हर, मैं उसे महसूस कर सकता हूँ। तुम वहाँ से निकलो, कहीं भाग जाते हैं। You get out of there, let's go somewhere far away. You get out of there, let's go somewhere far away. तुम वहाँ से निकलो, you get out of there, कहीं भाग चलते हैं, चलो। Let's go somewhere far away. Sana, तुम अभी सोई नहीं? Sana, you are still awake. You are still awake. तुम अभी सोई नहीं, अभी तुम जग रही हो। You are still awake. मैंने सपना देखा कि माया ने मुझे मारने की कोशिश की। I dreamt that Maya tried to kill me. I dreamt that Maya tried to kill me. मैंने सपना देखा कि माया ने मुझे मारने की कोशिश की। हमें फंसाया गया था। We were bugged. We were bugged, हमें फंसाया गया था। तुम्हें पता है कहाँ जाना है ना? You know where to go, don't you. यानी कि तुम्हें पता है कहाँ जाना है ना? You know where to go, don't you. You know where to go, don't you. तुम्हें पता है ना कहाँ जाना है? You know where to go, don't you. वह बिना कुछ कहे गायब हो गया। He just got disappeared without saying a word. He just got disappeared without saying a word. वह बिना कुछ कहे गायब हो गया। आपको इसके साथ कुछ ऐसा खिलवाड़ क्यों करना पड़ा? Why did you have to make such a mess of it? Why did you have to make such a mess of it? आपको इसके साथ ऐसा खिलवाड़ क्यों करना पड़ा? तुमने कुछ गलत नहीं किया। You didn't do anything wrong. You didn't do anything wrong. तुमने कुछ गलत नहीं किया। ना ही मैंने कुछ गलत किया। Nor have I done anything wrong. Nor have I done anything wrong. ना ही मैंने कुछ गलत किया। यहाँ पे ये बोल रही है कि you didn't do anything wrong, तुमने कुछ गलत नहीं किया। Nor have I done anything wrong, ना ही मैंने कुछ गलत किया है। मुझे समझ नहीं आया फ़हीम, मैं क्या करूँ? I don't understand, यानी कि मुझे समझ नहीं आता। I don't understand Faheem, what should I do, मैं क्या करूँ? I don't understand Faheem, Faheem मुझे समझ नहीं आ रहा। What should I do, मैं क्या करूँ? तुम घनघोर पापी हो गए हो। You have become a grave sinner. You have become a grave sinner. तुम घनघोर पापी हो गए हो। Grave sinner you have become. आगे देखते हैं गाइज, तुम्हारे सामने तुम्हारी पूरी ज़िंदगी है Vikram. You have your whole life ahead of you Vikram. You have your whole life ahead of you Vikram. तुम्हारे सामने तुम्हारी पूरी ज़िंदगी है Vikram. You have your whole life ahead of you.
मुझे निकलना चाहिए, मुझे अलीबाग के लिए देर हो रही है। I should leave, I am running late for Alibag. I should leave, I am running late for Alibag. मुझे अलीबाग के लिए देरी हो रही है। अलीबाग एक जगह का नाम है, तो वहीं ये बोले कि मुझे जाना होगा। I should leave, I am running late for Alibag. मुझे अलीबाग के लिए देरी हो रही है। मुझे बस नंदनी की चिंता है। I am just worried about Nandini. I am just worried about Nandini. मुझे नंदनी की चिंता है और मैं नहीं चाहती कि वह यह सब तमाशा देखे। And I don't want her to witness this drama. I don't want her to witness this drama. मैं नहीं चाहती कि वह यह सब तमाशा देखे। I don't want her to witness this drama. मुझे आपके साथ नहीं खेलना, आप हमेशा चीटिंग करते हैं। I don't want to play with you, you always cheat. I don't want to play with you, you always cheat. मुझे आपके साथ नहीं खेलना। I don't want to play with you, आप हमेशा चीटिंग करते हैं। You always cheat. भाई ने मुझे हराने के लिए चीटिंग की। Brother cheated to defeat me. Brother cheated to defeat me. भाई ने मुझे हराने के लिए चीटिंग की। Brother cheated to defeat me. Well guys, आज के इस वीडियो में इतना ही। ज़रूर बताना कि आपकी वीडियो कैसी लगी। गाइज, अगर आप इस चैनल पे नए हैं और अपने इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हैं तो गाइज इस वीडियो को दोबारा देखना, बार-बार इन सेंटेंस को बोलने की कोशिश करना, क्योंकि जितना आप बोलोगे उतनी जल्दी आप इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकते हो। हो सके तो गाइज इन सारे सेंटेंस को आप नोट कर लीजिए और इसको रिपीट कीजिए, खुद से बोलने की कोशिश कीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं डेली आपके लिए इसी तरीके की वीडियो बनाता हूं ताकि आप इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकें। गाइज मैं आपसे अगले वीडियो मिलता हूं। Till then take care, keep practicing and thanks for watching.